नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Total Health Solutions पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ ऐसे फूड्स या कहें खाद्य पदार्थों की जिनको आपको डिनर में लेने से परहेज करना है। ayurveda के अनुसार और modern science के अनुसार हर चीज को खाने का एक सही समय होता है और गलत टाइम गलत फूड खाया जाए तो वह बहुत से इश्यू है वो देता है। रात के समय का खाना जितना हो सके हल्का खाएं और सोने से दो घंटे पहले खाएं, ये तो सब आपको पता है, लेकिन फिर भी कभी-कभी आपको गैस, Bloating या फिर कब्ज जैसी प्रॉब्लम हो जाती है। इसका रीजन क्या हो सकता है, इसकी हम आज की वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो पहले फूड से शुरुआत करते हैं जिसको कि आपको रात के खाने में शामिल नहीं करना है, जो है फ्रूट्स। आप तो कहेंगे कि फल खाना हेल्दी होता है, फिर आप अवॉइड करने को क्यों बोल रही हैं? तो जनाब मैं यहाँ पर कह रहा हूं कि रात को आपको फल को खाने से बचना है। ayurveda के अनुसार शाम छह बजे से पहले फल खाना है वो हेल्दी रहता है। फलों को अगर आप रात को खाते हैं तो गैस के साथ में Bloating की प्रॉब्लम तो श्योरिटी के साथ में होगी। फलों को कभी भी खाएं, लेकिन आपको दिन के टाइम ही खाना है, शाम को छह बजे के बाद में नहीं खाना है। आप पूछेंगे कि क्या हम रात को जूस पी सकते हैं, तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा कि जूस तो फ्रूट कंटेंट के साथ में ठंडा भी होता है, तो उसको भी अवॉइड करना है। हाई वाटर कंटेंट फ्रूट जैसे कि तरबूज, खरबूजा, इनको स्ट्रिक्टली आपको अवॉइड करना है। इसके साथ में वेज सलाद को भी नहीं लेना है। अब दूसरे खाद्य पदार्थ की बात करते हैं जो कि स्प्राउट्स यानी कि अंकुरित अनाज है, जिसमें अंकुरित मूंग, चना वगैरह आता है। ayurveda यह रिकमेंड करता है कि अंकुरित अनाज सुबह के समय खाए, जो कि स्पेशली आपके लिए हेल्थी रहेगा। लेकिन अगर आप रात के समय स्प्राउट्स यानी कि अंकुरित अनाज को खाते हैं तो यह उतना ही हार्ड टू डाइजेस्ट हो जाता है। सुबह के समय digestion इसका स्ट्रांगली हो पाता है। नो डाउट कि यह फुल ऑफ nutrition रहते हैं, लेकिन हमारी जठराग्नि सुबह के समय सबसे तेज काम करती है, जिस टाइम अंकुरित अनाज वो पचा पाती है। लेकिन जैसे जैसे शाम ढलती है पाचन शक्ति धीमे पड़ती जाती है। So avoid sprouts at dinner time. तीसरा फूड है ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स यानी कि हरी पत्तेदार सब्जियां। हालांकि ये फुल ऑफ आयरन nutrition यानी कि कैल्शियम पोटेशियम के साथ में ये आती हैं। ayurveda इनको लंच में खाने को हेल्दी मानता है। आप चाहे तो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खाना चाहते हैं तो आप रात को दाल या फिर राइस पुलाव के साथ में खा सकते हैं। जैसे अगर कोई आप खाना चाहते हैं तो पालक पनीर के साथ में पालक को ऐड करके खा सकते हैं, लेकिन सीधा जो हरी पत्तेदार सब्जियां हैं उनको खाने से रात को बचे, जिससे कि आपको गैस या फिर Bloating की प्रॉब्लम है वो बिल्कुल नहीं होगी। चौथा फूड है दही। ayurveda के अनुसार दही से आपको रात को खाने से बिल्कुल बचना है। दही को खाने का बेस्ट टाइम रहता है मॉर्निंग टाइम, जिस टाइम वह प्रोटीन के साथ में अन्य सभी nutrition है वो बॉडी को सही से सप्लाई दे पाता है। रात को दही खाना मतलब कब्ज को बुलावा देना, इसके साथ ही नींद को भी ये अफेक्ट करता है और भारीपन है वो पेट में फील होता है। तो आपको दही को खाने से रात को अवॉइड करना है, बचना है। और साथ में अगर छाछ की बात करूं तो थोड़ी मात्रा में छाछ आप पी सकते हैं, बाकी ज्यादा छाछ आपको रात को नहीं पीना है। पांचवा फूड यहाँ पर आता है हैवी डिनर, जिसमें कुछ ऐसी चीजें आती हैं जिनको कि आपको अवॉइड करें उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। हैवी का यहाँ पर मेरा मतलब जंक या फिर बाहर की फूड से नहीं है, क्योंकि उनको तो स्ट्रिक्टली आपको नहीं खाना है। इसके अलावा अगर हैवी फूड की बात करें तो ज्यादा घी का सेवन, चना, गोभी जैसी चीजों को आपको रात को अवॉइड करना है, जो कि हार्ड टू डाइजेस्ट रहती हैं।
रात के टाइम जितना हो सके हल्का भोजन करें, जैसे कि दाल, सूप, दलिया, चावल विथ इक्वल क्वांटिटी ऑफ मूंग या फिर आपके एरिया का कुछ ट्रेडिशनल फूड जो कि इजी टू डाइजेस्ट हो उनको ही आपको रात को खाना है। बाकी हैवी मील्स को रात को अवॉइड करना है और जरूरत से ज्यादा तो आपको खाना ही नहीं है। जरूरत से ज्यादा आप रात को डिनर करते हैं तो आपका जो वजन है वो बढ़ने के चांसेस रहते हैं। अगर आप वजन कम करना चाहते हैं, पहले से ओबेसिटी के शिकार है तो, तो आपको रात को डिनर है वो जितना जरूरत हो उससे थर्टी परसेंट कम ही करना है। बोनस फूड मैं यहाँ पर बोलना चाहूंगा जो कि रात को आपको अवॉइड करना है वह है आफ्टर डिनर आइसक्रीम, जो कि मोस्टली लोग खाते हैं। ये ठंडी तासीर की होती है और अगर आप उस टाइम खाते हैं तो ये आपके digestion को बहुत ज्यादा अफेक्ट करती है, digestion को धीमा कर देती हैं और यह आपको स्ट्रिक्टली अवॉइड करनी है। तो ये थे कुछ चीजें, जो कुछ खाद्य पदार्थ जो कि रात को आपको खाने से बचना है। इन सब चीजों का आप ध्यान रखते हैं तो आपका digestion बेटर हो पाएगा। इसके साथ ही इन चीजों को खाने से जो भी प्रॉब्लम हो सकती है उनसे आप बच पाएंगे। Thanks for watching. हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें।